हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta, Hawks Educational Institute. आज का जो मेरा टॉपिक है वो है कंसेप्ट और MEANING OF MORAL DEVELOPMENT, कि MORAL DEVELOPMENT होता क्या है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो आपका टॉपिक है ये CTET के बच्चों के लिए, UP TET, S TET, K V S, N V S, D triple S B, D Ed, D El Ed, J B T, B A, B Ed first year, B Ed first year, childhood and growing up का ये टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। जो बच्चे CDP की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए है ये। और इसमें हम पढ़ेंगे आज concept and meaning of moral development, नैतिक विकास का अर्थ। और ये बाल्य अवस्था तथा विकास जो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं वो भी देख लें, क्योंकि मेरी वीडियो सभी के बच्चों के लिए होते हैं, चाहे वो हिंदी मीडियम हो चाहे वो इंग्लिश मीडियम हो। और इससे जुड़े हुए और भी वीडियोस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। मैंने प्लेलिस्ट बनाई हुई है, जो B.Ed फर्स्ट ईयर कर रहे हैं, B.Ed सेकेंड ईयर के बच्चे जो हैं, सबके लिए प्ले प्लेलिस्ट बनी हुई है। अपने आप कोर्स के अकॉर्डिंग उस प्लेलिस्ट पे जाके वीडियोस सर्च कर सकते हैं। मैंने ऑलमोस्ट सारे वीडियोस उस पर अपलोड किए हुए हैं। और अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक आपको समझना है तो आप मुझे वो कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं कि आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना चाहते हैं आप। तो मैं, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं उस टॉपिक को आप लोगों के साथ में शेयर करूं। तो चलिए देख लेते हैं concept meaning of moral development, नैतिक विकास का अर्थ। और ये हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए भी है वीडियो, और जितना भी मेरा कंटेंट है वो इंग्लिश में है, बट मैं उसको हिंदी में भी आप लोगों को एक्सप्लेन करती हूँ। और लास्ट में डिफ़िकल्ट वर्ड्स भी मैं शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ में, ताकि आपको कोई मुश्किल ना हो पढ़ने में। तो इसलिए जो सभी बच्चे हैं वो अगर उनको अच्छा लगता है वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नैतिक विकास का अर्थ, कंसेप्ट और meaning of moral development. Moral development होता क्या है, नैतिक विकास होता क्या है, आज हम उसके बारे में जानेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके एस्पेक्ट्स पढ़ेंगे, MORAL DEVELOPMENT के एस्पेक्ट्स क्या होते हैं, पहलू क्या होते हैं नैतिक विकास के। तो देखिए इसके MEANING में है, morality is the differentiation of intentions, decisions and actions between those who are good और बैड। यानी कि जो मोरालिटी है, नैतिकता है, वो क्या है? जो हमारे इंटेंशंस होते हैं यानी इरादे होते हैं, हमारे जो फैसले होते हैं और जो एक्शंस हम लेते हैं, जो भी हम काम करते हैं, उनके बीच में जो डिफ्रेंशिएशन है, भेदभाव करना, विभेदन करना, हम उनको पहचान पाएँ अलग अलग, ताकि हमें अच्छे और बुरे का पता चल सके। तो उसको हम क्या बोलते हैं, नैतिक बोलते हैं, नैतिकता बोलते हैं और या फिर नैतिक विकास बोलते हैं। The philosophy of morality is ethics, यानी जो मोरालिटी है उसकी फ़िलॉसफी क्या है। फ़िलॉसफी क्या होता है, दर्शन शास्त्र, यानी उसको हम किस तरीके से देखते हैं, हम उसको देखते हैं कि उसके एथिक्स कैसे हैं। एथिक्स का मतलब क्या होता है कि जो उसके आचार नीति है, नीति शास्त्र है, किस तरीके से वो काम करते हैं मोरालिटी, तो वो क्या है, ये सारी चीज़ें होती है philosophy.
तो फिलॉसफी ऑफ मोरालिटी क्या है? उसके एथिक्स, कि किस तरीके से उस काम को किया जा रहा है। Next is morality may also be specifically synonymous with goodness और लाइटनेस, यानी जो अच्छाई है, वो जो नैतिकता है आपकी, उसको हम उसका क्या कहते हैं, सिनोनिम भी बोल सकते हैं किस चीज़ का, गुडनेस या लाइटनेस, यानी कि अच्छाई। अगर हम कुछ अच्छा कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, वो, वो मोरालिटी है। Ethics is that branch of philosophy which addresses questions, यानी कि एथिक्स जो है वो क्या है, वो फिलॉसफी यानी दर्शन शास्त्र की शाखा है जिसमें हमें क्या मिलता है, हमें ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं, किस, अ, किस तरह के क्वेश्चंस मिलते हैं अबाउट मोरालिटी एंड जो हमारी मोरालिटी है, नैतिकता से जुड़े हुए हमें क्वेश्चंस हमें इसमें देखने के लिए मिलते हैं। नैतिकता से क्वेश्चन से क्या मतलब है, इससे मतलब है कि क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ बुरी है। अगर हम कोई काम करें तो किसी के अच्छे के लिए है या किसी के बुरे के लिए। तो ये होते हैं questions about morality. Next is morality is not inborn. At the time of birth the child is neither moral और, uh, nor immoral. इसका मतलब क्या है, जो मोरालिटी है वो जन्मजात नहीं होती है, है ना। तो ये कैसे आती है, ये आपको at the time of birth the child is neither moral और इमोरल, यानी कि जब बच्चा जन्म लेता है ना तो वो नैतिक होता है ना वो अनैतिक होता है, यानी उसे अच्छे बुरे का कोई ज्ञान नहीं होता। His mind is a clean slate. तो उसका माइंड क्या है, वो क्लीन स्लेट है। जैसे स्लेट होती है ना, उस पर कुछ नहीं है, आप जैसा भी स्लेटी से लिखोगे वो वैसा वैसा लिखता चला जाएगा, फिर आप उसको इरेज भी कर सकते हो। तो इस तरीके से जो बच्चे का माइंड होता है वो क्लीन स्लेट होता है। नेक्स्ट देखिए, in the process of development he learns moral immoral things from his environment. यानी कि बच्चा जैसे जैसे विकास करता है वैसे वैसे वो क्या सीखता है, वो सीखता है नैतिकता क्या होती है और अनैतिकता क्या होती है। और वो कैसे सीखता है, वो अपने एनवायरनमेंट से ये चीज़ें सीखता है, अपने वातावरण से बच्चा ये सारी चीज़ें सीखता है। A person who behaves according to his social belief is considered as moral. यानी कि ऐसा इंसान जो कैसे बिहेव कर रहा है, जो सामाजिक विश्वास पर अपने, अ, सामाजिक विश्वास पर, अ, नैतिकता को दिखाता है वो अपने, जैसे कि समाज में कोई चीज़ हो रही है और उसके साथ साथ वो चीज़ों को करता जाता है, उसके साथ नैतिकता दिखाता है, यानी अच्छा करता है, उसका अपोज नहीं कर रहा, वो उसके खिलाफ कुछ नहीं बोल रहा, तो इस तरीके का बिहेव जो करता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, मॉरल बोलते हैं। And who violates those rules और बिलीव्स इज इमोरल, और जो उन रूल्स को क्या करता है, उल्लंघन करता है, उन बिलीव्स का उल्लंघन करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, इमोरल बोलते हैं, अनैतिक बोलते हैं। Next, next is etiquettes is something included as a part of morality. यानी कि जो मोरालिटी का एक पार्ट है, जो क्या इसको बोल, क्या बोलते हैं हम उसको, एटिकेट्स बोलते हैं। एटिकेट्स यानी शिष्टाचार होना। अगर शिष्टाचार है तो इसका मतलब मोरालिटी है, नैतिकता है। तो इसको हम जो एटिकेट्स है उसको हम एक पार्ट की तरह लेते हैं, किसके, नैतिकता के पार्ट की तरह लेते हैं, नैतिकता का हिस्सा है वो।
Next is the development of child's moral behaviour is the significant goal of child socialization. इसका मतलब है कि जो बच्चे का नैतिक विकास होता है वो क्या है, वो एक महत्वपूर्ण लक्ष्य होता है समाजीकरण का। अगर हम बच्चे का समाजीकरण करना चाहते हैं तो हमारा महत्वपूर्ण लक्ष्य यही होना चाहिए कि बच्चे का मोरल बिहेवियर अच्छा हो, जो बच्चे का नैतिक व्यवहार है वो अच्छा होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, Hurlock has considered the following things to learn moral behaviour as important. यानी कि जो हरलॉक हैं उन्होंने कुछ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं जिसके क्या जिसके बिहाफ पे हम कह सकते हैं कि जो बच्चे का नैतिक व्यवहार है इस तरीके से होना चाहिए या बच्चा इस तरीके से चीज़ों को सीखता है। तो क्या-क्या चीज़ें हैं देख लेते हैं हम। फर्स्ट पॉइंट है हमारा, the child should be conveyed what is right and is wrong very clearly. यानी बच्चे को बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है, उसको उन चीज़ों में डिफरेंस करना आना चाहिए। Next is such behaviours must be socially desirable. जो उस तरीके के बिहेवियर्स होते हैं, व्यवहार होते हैं बच्चों के, वो क्या होने चाहिए, वो सोशली डिज़ायरेबल होने चाहिए। सोशली डिज़ायरेबल का मतलब होता है कि वो सामाजिक तौर पर एक्सेप्टेबल होने चाहिए, कि लोग उस, जो हमारा समाज है उनको एक्सेप्ट कर पाए, ठीक है ना, उनको अपना पाए। और वो हमारा समाज उनको तभी अपना पाता है जब वो व्यवहार अच्छा होता है दूसरों के प्रति। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, the child should feel happy on conducting properly. यानी कि बच्चे को बहुत अच्छा फील होना चाहिए, खुद से फील होना चाहिए जब वो सारी चीज़ें अच्छे से करता है। And he should feel sorry for his wrong behaviour. और उसको कुछ सॉरी फील भी होना चाहिए कि उसने अगर कुछ गलत व्यवहार किसी से किया है। जैसे कि सपोज अगर कोई बच्चा है, उसने अपने बड़े के साथ कुछ अच्छा किया है, कोई अच्छा टाइम स्पेंड किया है, तो क्या है उसको बहुत अच्छा लगना चाहिए, उसमें उसको अंदर से फीलिंग आनी चाहिए अच्छी। और अगर उसने अपने किसी बड़े को डिसरिस्पेक्ट किया है, उसके साथ गलत किया है, गलत व्यवहार किया है, तो उसको अंदर से ही गिल्ट फील होना चाहिए, सॉरी फील होना चाहिए, है ना, उसको माफ़ी मांगनी चाहिए उस चीज़ के लिए, अपने गलत व्यवहार के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है, the child should be explained why a particular behaviour is considered to be right और रॉन्ग। यानी बच्चे को ये बता देना चाहिए, बताना चाहिए कि जो भी व्यवहार हम उससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो हम चाहते हैं कि जैसा व्यवहार वो करे वो क्यों सही है और क्यों गलत है। क्योंकि जब तक बच्चे को सही और गलत का नहीं पता होगा वो वैसा व्यवहार करेगा नहीं, अपने जीवन में अपनाएगा नहीं। तो ये हमने आज MEANING OF MORALITY किया था और इसमें मैंने हरलॉक के आपको फोर पॉइंट्स भी दिए हैं ये। तो I hope कि आप लोगों को ये क्लियर होगा। इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स हम देख लेते हैं अब।
तो देखिए डिफ़िकल्ट वर्ड्स में आपका फर्स्ट वर्ड है डिफ्रेंशिएशन, यानी कि विभेदन या भेदभाव करना। नेक्स्ट है इंटेंशंस, इंटेंशंस यानी इरादे। थर्ड है आपका डिसीजंस, डिसीजंस का मतलब होता है फैसले। नेक्स्ट है आपका एक्शंस, एक्शंस का मतलब होता है कार्यवाही। नेक्स्ट है आपका फिलॉसफी, फिलॉसफी मतलब दर्शन शास्त्र। नेक्स्ट है आपका एथिक्स, एथिक्स यानी आचार नीति या नीति शास्त्र। एड्रेसेस, एड्रेसेस यानी संबोधित करना। एटिकेट, एटिकेट यानी शिष्टाचार। और ये सारे जो जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, ये अभी जो मैंने आप लोगों के साथ कंटेंट शेयर किया है उसी में से ही हैं ये सारे। और मैं इसलिए लिखती हूँ ताकि जो बच्चे हिंदी मीडियम के भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनको पढ़ने में कोई मुश्किल ना हो। और जो मैंने आप लोगों को बोला है, सारा एक्सप्लेन किया है, तो जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो इसके नोट्स भी बना सकते हैं और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उन वो इसको नोट कर सकते हैं जो भी मैंने आप लोगों के साथ में कंटेंट शेयर किया है। तो आपके प्रॉपर नोट्स बनके तैयार हो जाएंगे। और नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें मैं नैतिक विकास के पहलू शेयर करूंगी, aspects of moral development share करूंगी आप लोगों के साथ में। और मेरे चैनल के साथ आप लोग बने रहिएगा, क्योंकि इसके बाद में मैं MORAL DEVELOPMENT की पियाजे की थ्योरी, कोलबर्ग की थ्योरी, ये सब आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी, तो आप मेरे साथ बने रहिएगा। और कुछ बच्चों की आ, मेरे से क्वेश्चन था कि मैम आप बीए b.ed के लिए भी कुछ वीडियोस बना दीजिए, तो ये जो मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं और भी वीडियोस मैंने आप लोगों के साथ जो शेयर किए हुए हैं बीए b.ed 1st year के, वो सब बीए b.ed के बच्चों के लिए भी हैं, क्योंकि बीए b.ed का जो फर्स्ट सब्जेक्ट है वो कॉमन सब्जेक्ट है b.ed वालों की तरह। तो आप लोग उन सारे वीडियोस को पढ़िए, कंसीडर कीजिए। उनसे अगर कोई आपको प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं। तो इसी तरह मेरे साथ आप लोग जुड़े रहिए और नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलूंगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटिएगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए थैंक यू, धन्यवाद।